आज हम जो मिठाई बनाएँगे वो हम दो तरीके से बनाएँगे और ये मिठाई ना बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, ये बच्चे बड़े को सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसके हम जो तरीके रहेंगे उसमें दोनों अंतर रहेगा और इसका वीडियो पूरा देखिए। और इस वीडियो में ना हम बताएँगे कि जैसे कैरेमल वाला फ्लेवर आता है ना बच्चों को वो टॉफ़ी पसंद आती है, बिल्कुल वैसा ही वाला फ्लेवर लाएँगे। नमस्ते Neelam kitchen se मैं नीलम, स्वागत है आपका आपके ही चैनल में। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। आज हम जो केले की मिठाई बनाएँगे, ये मिठाई बनाने के लिए क्या है, ये जो हमारे पास ज़्यादा पके वाले केले होते हैं ना उसको यूज़ कीजिए। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल भी कर सकते, लेकिन जितना ज़्यादा पका केला होगा उसमें उतने ही ज़्यादा पौष्टिक तत्व होंगे और उतना ही ज़्यादा ये हेल्दी बनेगा। अब हम क्या करेंगे, ये गुड़ और चीनी और ये हमने घी लिया है, ये बस इतने ही से करेंगे। आप गुड़ का यूज़ कर सकते हैं या फिर चीनी का, ये दो ऑप्शन रहेंगे। अब हम केलों को क्या छील के और कट कर लेते हैं। और केले आप जितना ज़्यादा पका केला लोगे ना उतना ही कम इसमें शुगर या चीनी ऐड करना पड़ेगा और न्यूट्रिशन भी बहुत ज़्यादा उसमें होगा। ये देखिए हम सारे केलों को छील के ऐसे कट कर लेते हैं और इसको बनाने में बहुत कम टाइम लगता है, आप कभी भी इसको बना सकते हैं। देखिए देखिए हमने पेस्ट बना लिया। आई में एक बड़ा चम्मच घी डाला है। आप कोशिश कीजिए घी में बना, अगर आपको घी ज़्यादा यूज नहीं करते तो आप रिफाइंड में भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें घी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब ये घी गर्म हो चुका है तो थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स इसमें कर देते हैं। सो इसमें ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स नहीं डालूँगी, बस इसमें हम क्या करेंगे थोड़े से काजू को ही कट करके और उसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। अगर आपको रोस्ट नहीं करना तो उसका भी तरीका बताएँगे कि आप बिना रोस्ट किए भी वैसे ही टेस्ट आ जाएगा। ये मैं थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ। काजू को घी में देखिए फ्राई कर लिया, अब इनको निकाल लेते हैं, इनको ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। और इसमें हम डालेंगे, आप चाहो तो और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। इसमें हम खरबूजा के दाना डालेंगे, इसमें ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स नहीं डालते, वैसे इतने से ही आप काजू अकेले डाल के भी बना सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है, मेलन सीड नहीं है ना, तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। इसका टेस्ट ही जो बन के आता है ना वो बहुत अच्छा होता है। आप एक बार इसको ना बना के देखिए। और मैन इसका टेस्ट कब निकलेगा, इसका टेस्ट निकलेगा जितना ज़्यादा हम इसको पकाएंगे। तो उसमें जो थोड़ा सा घी बचा था उसमें, उसी में हम जो पेस्ट पीस के रखा ना केले का, वो डाल देते हैं। अब हमारा मैन है इसमें मीडियम फ्लेम करके और इसको सात मिनट तक हमको अच्छे से पकाना है। अब जो मैंने आपको बोला था ना दो तरीका, दो तरीका इसी बीच में मैं आपको बताऊंगी कि एक अगर आप पहला वाला तरीका है उससे क्या होगा, बिल्कुल सॉफ्ट मिठाई बनेगी, सॉफ्ट मिठाई मिलेगी। ये साउथ इंडियन की फेमस मिठाई होती है, banana halwa barfi करके रहता है इसका नाम, और ये बहुत अच्छी लगती है। तो इसको सॉफ्ट करने के लिए क्या है, हम इसके जैसे भूंज लेंगे अच्छे से, और जब भूंजते भूंजते बिल्कुल बीच बीच में जैसे हमें लगने लगा कि गाढ़ा हो रहा है, चिपक रहा है, तो आप बीच में उसमें घी भी ऐड कर सकते हैं। ये अच्छे से मैंने भूंज लिया। अब देखिए इसको बीच में घी ऐड कर दिया। अब इसी के जस्ट थोड़ी देर में हम इसमें क्या चीनी ऐड कर देंगे। तो चीनी या गुड़, गुड़ को घोल के थोड़ा सा पका के फिर उसका पानी आप ऐसे यूज कर सकते हैं, चीनी की जगह अगर गुड़ यूज कर रहे हैं। फिर आप उसको पकाइए। अभी मैं क्या कर रही कि इसमें ऐसे नहीं यूज कर रही, इसको थोड़ा बच्चों के हिसाब से बना रही, क्रंची टाइप का, बाद में कैरेमल का जो टेस्ट आएगा ना, आज हम वैसे ही बनाएँगे। आप सॉफ्ट वाली मिठाई बना के एक बार ज़रूर देखिए, जैसे सब वो सबको पसंद आएगी, बच्चे बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगी। और मिठास ऐसा है कि चीनी का क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। आपके केले बहुत ज़्यादा मीठे हैं तो उस हिसाब से क्वांटिटी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। जैसे आठ केला लिए थे, आठ केले में इसमें डेढ़ सौ ग्राम चीनी ही पड़ जाएगी। अगर आपको और मीठा करना है तो दो सौ ग्राम, अगर केले कम मीठे हैं, फीके हैं, मतलब कम पके हुए हैं ना, तो उसमें ढाई सौ ग्राम तक भी एक किलो के लगभग में चल जाती है। ये देखिए इसको अच्छे से बस चलाते हुए भूनना है। ये अब मैंने क्या किया इसमें, अब जो रोस्ट करके ड्राई फ्रूट्स रखे थे ना, उनको डाल दिया। तीन मिनट तक अब इसको पकाना है। इसी बीच में हम कलर डाल देंगे। अगर आपको कलर डालना है तो ठीक है, नहीं तो बस इसका नॉर्मल कलर ही जैसे आए आ रहा है ना, ये हल्का सा वैसे ही आएगा। और ये कलर से भी ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। बस ये कि थोड़ा सा वो वाला गुड़ जैसा आता है ना, वो वाला दिखने लगेगा। ये देखिए इसको अच्छे से हमने कर लिया, क्योंकि हम ना आज चीनी वाली बनाएँगे, गुड़ वाली नहीं बना रहे। तो इसको ये अच्छे से इसको भून लिया। इसी बीच में हम क्या करेंगे, आ, आ, चीनी डालेंगे। चीनी क्या, जिससे कि क्या होगा, इसको हमें ज़्यादा नहीं भूनना पड़ेगा। ये देखिए हमने चीनी डाल दी, और जिसमें अगर हम पहले चीनी डाल दें तो चीनी अच्छे से घुल जाएगी। इसमें क्या चीनी पक तो जाएगी लेकिन बहुत अच्छे से नहीं उसमें जाएगी। तो इसमें बीच बीच में क्रंची और इसके घी के साथ जब ये मेल्ट होगी ना चीनी, तो एक अलग ही टेस्ट आएगा। तो जो बच्चों को वो कैरेमल वाली टॉफ़ी वगैरह पसंद होती है ना, उनको ये वाला टेस्ट बहुत पसंद आता है। आप अगर बच्चों के हिसाब से बना रहे हैं तो ये वाला बनाइए, अगर आप बच्चे और बड़ों दोनों के हिसाब से बना रहे हैं तो जो मैंने पहले बताया ना कि भूनने के बाद पहले चीनी डाल दीजिए, चीनी डालने के बाद फिर पाँच मिनट तक और पकाइए, फिर आप ड्राई फ्रूट्स और इलायची पाउडर डाल के वो कर लीजिए। अब ये देखिए अब हम एक प्लेट में ग्रीस कर लेते हैं, ये घी लेके पूरा लगा दिए। आप बटर पेपर यूज करते हो तो बटर पेपर लगा के वो कर दिए। और अब बस इसको हम पलट देंगे और इसकी Barfi Barfi जमाएंगे। तो Barfi जमाने का क्या है, इसमें बहुत आसानी से वो हो जाती है। ये देखिए ये हमने ये जो halwa है इसको पलट दिया। और ये मिठाई आप कम से कम एक महीने तक आप यूज़ कर सकते हैं। आप फ्रिज में रख के आराम से एक महीने तक यूज़ कर सकते हैं। और ये हेल्दी तो आपको पता ही है कितना ज़्यादा होता है। एक, एक तो इसमें केले का ही बहुत ज़्यादा हेल्दी है और दूसरा घी भी जाएगा और ये ड्राई फ्रूट्स, तो ये तो मतलब पूरी तरीके से ये बहुत ज़्यादा अच्छा है बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी। ये देखिए इसको हम आराम से, देखिए कितनी आराम से वो फैल रही है। अब इसको क्या करेंगे, हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद क्या करेंगे, आप चाहो तो फ्रिज में भी रख सकते हैं। जैसे ठंड हल्का सा ठंडा हो गया फ्रिज में रख दो, नहीं तो ज़रूरत ही नहीं है, एक डेढ़ घंटे में ये आराम से जम जाती है। ये देखिए ये आराम से जम गई है कतरी। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको कट करना है। तो आप किसी से भी चाकू से या फिर जिससे मैं कट कर रही हूँ आप ऐसे भी कट कर सकते हैं। आराम से कट जाती है, इसको काटने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है।
और ये देखने में ऐसे लग रही है जैसे हमने खजूर वाली Barfi बनाई हो या फिर गुड़ की बनी, मतलब इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप साउथ इंडियन जो मिठाई रहती है ना उसका वही वाला पूरा टेस्ट आएगा। और ये थोड़ा सा चेंज किया है तो ये बच्चों को कैरेमल वाला भी टेस्ट आएगा। अगर आपको वैसा साउथ इंडियन वाला प्रॉपर टेस्ट चाहिए तो वो बीच में चीनी डाल के उसको अच्छे से घोल लीजिए, डाल के या फिर गुड़ का पानी डाल के आप अच्छे से उसको पका लीजिए। तो वो क्या होगा कि अच्छे से वो चीनी उसमें हो जाएगी, तो वो जो साउथ वाला टेस्ट आता है ना, सॉफ्ट वाला, वैसा वाला टेस्ट आ जाएगा। और ये आज हम बच्चों को कैरेमल वाला टेस्ट कर रहे हैं तो ये कैरेमल के लिए क्या है, थोड़ा सा लास्ट में चीनी डालते हैं। और ये रेसिपी ज़रूर बनाइए, कमेंट्स में बताइए कैसी बनी। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया तो, और ये वीडियो अपने फ्रेंड फैमिली को शेयर कीजिए।